tunna pandey को लेकर सिवान के जिलाध्यक्ष उमेश ठाकुर ने कहा कि बेटी की उम्र की लड़की से छेड़खानी करने वाला टुन्ना पाण्डेय ब्राह्मण हो ही नहीं सकता। हम मान लेते हैं कि लड़की से छेड़खानी करने वाला ब्राह्मण नहीं होता है, लेकिन किस जाति का लड़का जन्म ही छेड़खानी करने के लिए लेता है? मतलब छेड़खानी करने ना करने से किसी जाति और धर्म का क्या लेना देना है? बिहार की राजनीति में उठा पटक का दौर चल रहा है। अब तक पक्ष की तरफ से विपक्ष को कहा जाता था कि आपके विधायक हमारे संपर्क में है, तो विपक्ष की तरफ से पक्ष को कहा जाता था कि आपके विधायक हमारे संपर्क में है। लेकिन फिलहाल सत्ता पक्ष के अंदर ही एक दूसरे पर नेता हमलावर है और अब निलंबित टुन्ना पाण्डेय को कांग्रेस का समर्थन भी मिल चुका है। बात सिवान से शुरू हुई तो शहाबुद्दीन के परिवार की बात कैसे ना हो, और मौजूदा समय में सिवान जिले के अंदर राजनीति के हिसाब से शहाबुद्दीन का नाम और अधिक चर्चा का विषय बना हुआ है। लगे हाथ अजय सिंह ने शहाबुद्दीन के नाम पर अपना दाव भी चल दिया, तो दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी से निलंबित टुन्ना पाण्डेय पर रिश्वतखोरी का आरोप भी लगा दिया। हमेशा कहा जाता है कि राजनीति को समझना इतना आसान नहीं है, और आप यहां भी समझ सकते हैं कि टुन्ना पाण्डेय आज भारतीय जनता पार्टी से निलंबित हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ बोल रहे हैं, तब अजय सिंह के पास इस चीज की जानकारी है कि टुन्ना पाण्डेय ने रिश्वतखोरी की है। भारतीय जनता पार्टी के सिवान जिलाध्यक्ष उमेश ठाकुर के पास इसकी जानकारी पहुंच चुकी है कि एम्बुलेंस घोटाले में उनकी संलिप्तता है, लेकिन चार दिन पहले तक जब निलंबित भाजपा एमएलसी tunna pandey चुप थे, तब इनके ऊपर किसी भी आरोप या घोटाले का कोई जिक्र नहीं कर रहा था। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। राजनीति में अगले पल क्या हो जाए, कौन किसका साथ छोड़कर किसी दूसरे के साथ चला जाए, इसका अंदाजा भी कोई नहीं लगा सकता। और पिछले चार पांच दिनों से चल रही राजनीति के दौरान हमने यह सब कुछ देखा भी है। कहानी की शुरुआत हुई पूर्व मंत्री और नीतीश कुमार के करीबी माने जाने वाले विक्रम कुंवर के एक पत्र से। पूर्व मंत्री विक्रम कुंवर ने पत्र लिखकर एम्बुलेंस घोटाले की जानकारी दी, जिसके बाद से राज्य की राजनीति में हड़कंप मच गया। उन्होंने पत्र में एमएलए और एमएलसी निधि का जिक्र किया था, जिसके बाद से भारतीय जनता पार्टी के एमएलसी टुन्ना पाण्डेय सामने आ गए और उन्होंने लगे हाथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर आरोप लगा दिया और जेल भेजने तक की धमकी दे डाली। अब मामला बढ़ चुका था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर आरोप लगाए जाने से जदयू के नेता बौखला गए और उन्होंने टुन्ना पाण्डेय पर जोरदार हमला बोला। भारतीय जनता पार्टी को लगा कि भाजपा और जदयू के बीच ऊपरी स्तर पर मामला ना बिगड़े, इसके लिए भाजपा के अनुशासन कमेटी की तरफ से टुन्ना पाण्डेय को नोटिस जारी कर दिया गया। भारतीय जनता पार्टी ने ज्यादा देरी ना करते हुए टुन्ना पाण्डेय को पार्टी से निलंबित कर दिया। इधर सिवान भाजपा के जिलाध्यक्ष उमेश ठाकुर के पास इस बात की जानकारी पहुंच चुकी थी कि निलंबित एमएलसी टुन्ना पाण्डेय की संलिप्तता एम्बुलेंस घोटाले में है। सिवान भाजपा के जिलाध्यक्ष ने कहा कि टुन्ना पाण्डेय शराब माफिया है और शराबबंदी से तिलमिलाए हुए हैं। हम मानते हैं कि वह माफिया है, लेकिन यह बात क्या भाजपा नेताओं को अब पता चला? कल तक भाजपा के जिलाध्यक्ष कहां थे और जो बात वे आज बोल रहे हैं उसे पहले क्यों नहीं बोला?
क्या जब तक टुन्ना पाण्डेय भारतीय जनता पार्टी में थे तब तक एकदम साफ सुथरे थे? हम मानते हैं कि टुन्ना पाण्डेय माफिया है, लेकिन आप अब तक इस बात को क्यों छुपा रहे थे या फिर बोलने से परहेज क्यों कर रहे थे? कहा जाता है कि अपराध को जानते हुए ना बताने वाला अपराधी से भी बड़ा अपराधी होता है, तो इस हिसाब से आप अपने आप को क्या मानते हैं? टुन्ना पाण्डेय को लेकर सिवान के जिलाध्यक्ष उमेश ठाकुर ने कहा कि बेटी की उम्र की लड़की से छेड़खानी करने वाला टुन्ना पाण्डेय ब्राह्मण हो ही नहीं सकता। हम मान लेते हैं कि लड़की से छेड़खानी करने वाला ब्राह्मण नहीं होता है, लेकिन किस जाति का लड़का जन्म ही छेड़खानी करने के लिए लेता है? मतलब छेड़खानी करने ना करने से किसी जाति और धर्म का क्या लेना देना है? टुन्ना पाण्डेय ने जो गलती जो गलती किया है उसकी सजा मिले। अब पूरा मामला आप लोग जान लीजिए। जुलाई 2016 की बात है, एमएलसी टुन्ना पाण्डेय पूर्वांचल एक्सप्रेस से यात्रा कर रहे थे। हाजीपुर जीआरपी ने उन्हें गिरफ्तार किया था। पता लगा और उन पर आरोप था कि उन्होंने 12 वर्षीय बच्ची से छेड़छाड़ किया है। जब मामला सामने आया और विवाद बढ़ा तो भारतीय जनता पार्टी ने निलंबित कर दिया था। लेकिन अब इसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने फिर उन्हें वापस पार्टी में क्यों बुलाया? या तो निलंबित भाजपा नेता ने उस समय कोई छेड़छाड़ नहीं की थी, और अगर छेड़छाड़ नहीं की थी तो फिर आज भाजपा जिलाध्यक्ष साहब उसका जिक्र क्यों कर रहे हैं? अगर टुन्ना पाण्डेय ने छेड़छाड़ की थी तो भाजपा ने उन्हें वापस क्यों बुलाया, और अब तक भाजपा नेता इस मुद्दे पर मुंह बंद क्यों किए हुए थे? सिवान की सांसद कविता यादव के पति और नीतीश कुमार के करीबी माने जाने वाले अजय सिंह ने रिश्वत का आरोप लगाया है, तो वहीं कल तक शहाबुद्दीन को गुंडा बताने वाले जदयू के नेता अब उन्हें पार्टी ज्वाइन कराने के लिए भी तैयार है। कुल मिलाकर बात यही है कि राजनीति में कब, क्यों और कैसे क्या हो जाए इसका सटीक अंदाजा कोई नहीं लगा सकता। अब आगे देखिए कि राज्य की राजनीति में और क्या होता है। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी उसे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। अगर वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष चौरसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।